राजस्थान की सबसे बड़ी loksabha सीट से सांसद का चुनाव हारने के बाद shiv विधायक RAVINDRA SINGH BHATI सियासी जाल में फंसते नजर आ रहे। कुछ दिनों पहले निर्दलीय विधायक ने प्रदेश के budget में shiv vidhansabha की अनदेखी करने का आरोप लगाया था और सदन में भजनलाल सरकार को जमकर घेरा था, जबकि आज उन्होंने SOCIAL MEDIA के जरिए एक और मुद्दा उठाया और सरकार से राहत प्रदान करने की मांग की है। नमस्कार, मैं हूं शेख जूही, आप देख रहे हैं The Nagari News. Bhati ने एक्स पर पोस्ट कर लिखा, पश्चिमी राजस्थान में निरंतर अघोषित विद्युत कटौती हो रही है, जिससे आमजन बेहद परेशान है। मेरी vidhansabha क्षेत्र में भी अघोषित विद्युत कटौती की समस्या चल रही है। मुख्यमंत्री महोदय और प्रशासन को अवगत कराना चाहता हूं कि समय रहते इस समस्या का निदान करके आमजन को राहत प्रदान करें। इससे पहले budget सत्र में बोलते हुए ravindrabhati ने कहा था, मेरे एमपी का चुनाव लड़ने से अगर किसी को कोई नाराजगी है तो हमें बताएं, हमारे लोगों ने आपका क्या बिगाड़ा है। मैंने तमाम मांगे रखी, प्रदेश की सरकार की मांग पर मैंने सुझाव भी भेजा, लेकिन budget सत्र में एक भी जगह shiv vidhansabha का नाम नहीं डाला गया। भाटी ने आगे कहा, मेरे vidhansabha की जनता ने मुझसे पूछा, साहब क्या हुआ, shiv का नाम क्यों नहीं आया? मैंने कहा शायद एमपी का चुनाव लड़ा हूं, इसकी नाराजगी की वजह से नाम नहीं आया। इस budget में सीमांत इलाके के लोगों को नकार कर सरकार ने उनके साथ कुठाराघात किया है। हम उन लोगों के लिए मांग कर रहे थे जो आजादी के बाद अभी तक अभाव में जी रहे हैं, पर बदले में उनको कुछ नहीं मिला। ऐसे में अब अघोषित बिजली कटौती से जनता परेशान हो रही है। सरकार को इस ओर ध्यान देना चाहिए और जल्द से जल्द इसका समाधान करना चाहिए। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए The Nagari News। शुक्रिया।